और देहरादून में बित्यमंत्री डॉक्टर प्रेमचंदर अगरबाल ने एक सितंबर 2022 से शुरू की गई बिल लाओ इनाम पाओ योजना के बारहवे और तेरहवे लकी ड्रॉक की घोशना ऑनलाइन माध्यमशी की है जिसमें अक्टूबर और नमंबर माह में उपभोकताओ के अपलोड किये गए बिलों को भी शामिल किया गया है त्री मंत्री प्रेमचंद्र अगरबाल ने कहा कि आज का समारोहों ऐसे उपभोकताओं मैंसे बारहवे और तेरहवे मासिक लखे ड्रॉक के विजिताओं का चैन की जाने के लिए आयूजित किया गया है जिन्होंने पंजी करत वैपारियों से की गई खरीद के बिल को बिलीपुक एप पर अपलोड किया है उन्होंने कहा कि उपभोकताओं मैं बिल लाओ इनाम पाओ योजना के प्रती लोग के प्रता दिन प्रते दिन बढ़ते जा रही है उन्होंने कहा कि नमबर माह मैं 64,828 बिलों को श एक सितंबर 2022 से बिल लाओ इनाम पाओ जो की इसके मुने शुरू की थी और इस स्कीम का हमने बारवा लखी ड्रॉज निकाला है अक्टूबर और नमबर 2023 का यानि दो महिने का आप जानते हैं कि जब से यह स्कीम हमने लागू की है तब से लगातार इसकी लोग प्रीदा ब नमबर महा में अभी तक का सबसे जादा हमें बिल मुले भी मिलाया भोगता भी बहुत जादे इसमें बिल उन्होंने अपलोड किये हैं 64,828 बिल अपलोड हुए हैं और 28,50,000,000 रुपे का उनका बिल मुले अभी हमें मिला है तो आप समझें कि जनता में इसका बहुत जनता में उत्सा है और उनके उत्सा और उनके मांग को देखते हुए हमने इस स्किम को 31 मार्च 2024 तक के लिए बढ़ाया भी है तो जेस्टी डिपार्टमेंट को मैं बहुत साधुवा दे रहा हूं और तमाम भोगताओं को जिनको आज हमने 1500 अक्टुबर मांकर 1500 नवंबर मांकर जिनको आज इनाम मिला है उनको मैं बहुत बढ़ाई दे रहा हूं और अच्छी बात एक और भी है इस बीच में जितने भी हमने ड्रा निकाले हैं चुकि यह पारदर्शी तरीके से हम लोग निकाल रहे हैं किसी प्रकार की न कोई शिकायत है न किसी प्रकार का कोई ऐसी दिक्कत है उल्टा इसमें जो उत्सा देखनों मिल रहा है पुरे प्रदेश बर में मैं इसके लिए सभी बोगताओं का बहुत धन्यवा बात कर रहा हूं कि आईए इसी स्कीम का लब